How to make mango milk shake. Mango milk shake बनाने के लिए हम लेंगे आम। तो मैंने यहाँ एक बड़ा आम लिया है और इसे ऐसे पीसेस में कट कर लिया है। साथ में लेंगे चीनी। तो मैंने यहाँ हाफ कप चीनी ली है और यदि आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो आप ज़्यादा चीनी लें। आइस क्यूब्स ली हैं थोड़ी सी इसे चिल करने के लिए और साथ में ले लिया है एक गिलास दूध। तो चलिए शुरू करते हैं अब मैंगो मिल्क शेक बनाना। तो इसके लिए मैंने यहाँ जूसर ले लिया है। अब इस जूसर में ऐड कर लेंगे मैंगो के पीसेस, साथ में ऐड कर लेंगे चीनी और इन्हीं के साथ ऐड कर लेंगे आइस क्यूब्स। आप चाहें तो इसे प्यूरी बनाने के लिए इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। अब इस जूसर में हम मैंगो की एक फ़ाइन प्यूरी तैयार कर लेंगे। मैं यहाँ जूसर में मैंगो के साथ दूध ऐड नहीं करूँगी, क्योंकि जब हम जूसर में मैंगो के साथ दूध ऐड कर देते हैं तो उसमें फोम आ जाता है, वो बहुत ही फोमी हो जाता है और फोम आने के कारण वो बहुत ही गाढ़ा हो जाता है, जिससे कि उसका टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो आप ध्यान रखिए, जब भी आप जूस बनाएँ तो आप आम के साथ दूध मत ऐड कीजिए, थोड़ा सा पानी या बर्फ़ ऐड कर दीजिए, इससे उसकी प्यूरी तैयार हो जाएगी और दूध हम लास्ट में ऐड करेंगे, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। एक दो मिनट में ही आम की फ़ाइन प्यूरी तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए, आम की अच्छे से प्यूरी बन गई है, लेकिन फिर भी यदि इसमें एक दो पीसेस रह गए हैं तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि इसे स्ट्रेनर से छान लेंगे। इससे जो लम्ब्स या कुछ मैंगो के पीसेस यदि रह भी गए हैं तो वो भी निकल जाएंगे और एक स्मूथ प्यूरी बन जाएगी, जिससे जो जूस है वो भी बहुत ही बढ़िया बनेगा। इस तरह से मैंगो मिल्क शेक बनाने का एक बेनिफिट यह भी है कि आप आम की प्यूरी बना के रख दीजिए और जब भी आप मैंगो मिल्क शेक पीना चाहें तो इसमें दूध ऐड कर दीजिए। इससे जो मैंगो मिल्क शेक है वो एकदम फ्रेश रहेगा और अच्छा लगेगा। यदि आप पहले से ही जूसर में दूध और मैंगो ऐड कर देते हैं तो वो फ्रेश नहीं रहता है, वो पड़ा पड़ा गाढ़ा हो जाता है, इससे तुरंत ही पीना पड़ता है। तो ये देखिए, हल्की सी इसमें जो लम्ब्स रह गए हैं उनको हटा देते हैं। तो अभी एकदम फाइन प्यूरी तैयार हो गई है। तो अब इस प्यूरी में हम ऐड कर लेंगे दूध। यदि आप ज़्यादा गाढ़ा मैंगो शेक पीना चाहते हैं तो इसमें आम की क्वांटिटी बढ़ा दीजिए, इससे जो आम का टेस्ट है वो भी ज़्यादा आएगा और जो मैंगो शेक है वो भी गाढ़ा हो जाएगा। तो बस इसमें दूध ऐड करने के बाद इसे एक बार फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए, आप देख रहे होंगे कि इसमें बिल्कुल भी फोम नहीं बना है और ये गाढ़ा नहीं हुआ है। बस इसे विस्कर से या किसी चम्मच की सहायता से अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो ये आराम से आपस में मिक्स हो जाएगा।
अब बस ये मिक्स हो चुका है अच्छे से। तो इसकी थिकनेस भी चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए इसकी थिकनेस, ये ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं है और ज़्यादा पतला भी नहीं है। यदि ज़्यादा गाढ़ा पसंद करते हैं तो जैसा कि मैंने बताया आप इसमें ज़्यादा मैंगो ऐड कर दीजिए। अब इन्हें ग्लासेस में सर्व कर लेते हैं। आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी आइस क्यूब्स ऊपर से और भी डाल सकते हैं इसे एकदम चिल करने के लिए। मैं यहाँ कोई भी ड्राई फ्रूट्स काम में नहीं ले रही हूँ क्योंकि ये जो मैंगो शेक बना है वो ऐसे ही टेस्ट में बहुत अच्छा लगता है। यदि आपको पसंद है तो आप इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं। मैंगो शेक है वो सर्व करने के लिए रेडी है। ध्यान रखिए मैंगो शेक जब भी बनाएं तो इसे एकदम फ्रेश ही पीजिए। थोड़ी देर रखने के बाद ये गाढ़ा हो जाता है और ये हेल्थ के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं रहता है। तो फ्रेंड्स, आज की ये रेसिपी आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें। आपका ये वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें।